दर्शकों नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया 24 अपडेट और इंडिया 24 अपडेट से मैं रामचंद्र कौशिक। अब हम रमेश सैनी जो नगर पालिका महेंद्रगढ़ के चेयरमैन हैं उनके कार्यालय पर उपस्थित हैं। इनकी कल जो नवनियुक्त विधायक महेंद्रगढ़ के हैं कंवर सिंह यादव, उनसे मुलाकात हुई है। आपको बता दें, पिछले दिनों जब चुनाव था उस चुनाव के दौरान नौ पार्षदों के साथ ये कांग्रेस में शामिल हुए थे। दीपेंद्र हुड्डा जो सांसद, राज्यसभा सांसद हैं, उनकी उपस्थिति में इन्होंने कांग्रेस का समर्थन किया था। और अब जो बीजेपी विधायक के साथ मीटिंग हुई है, किस प्रकार की क्या रूपरेखा थी, किस सोच के साथ वहाँ शामिल हुए थे और आज जो कल की जो मीटिंग है वो विधायक के साथ किस प्रकार की मीटिंग थी पार्षदों के साथ, इनसे पूरी जानकारी लेते हैं और किस प्रकार से नगर पालिका के विकास की आगे क्या रूपरेखा रहेगी, हम आपको इनसे बात करते हैं, बताते हैं इनकी क्या सोच है, कैसे मिले हैं। जी चेयरमैन साहब नमस्कार जी।
जी नमस्कार जी।
जी हमारे दर्शकों को पूरी थोड़ी जानकारी दें जो आपकी कल की जो मुलाकात थी।
देखो रामचंद्र जी, मैं इस विषय में आपको और सभी शहरवासियों को एक बात बताना चाहूँगा कि हमारा, मेरा और मेरे पूरे हाउस का, सभी पंद्रह वार्ड पार्षद का एक ही लक्ष्य है कि शहर का विकास। और शहर के विकास के लिए हम पिछले ढाई साल से कि हमारी नगर पालिका जो नवनियुक्त बनी थी, उसमें ढाई साल के दौरान हमें विशेष तौर से बहुत ज़्यादा कार्य, विकास कार्य नहीं करवा पाए, ना के बराबर समझो। और इन ढाई सालों में हमने बहुत कुछ हमें अंदरूनी बड़ा महसूस हुआ कि हम कुछ क्यों नहीं करवा पा रहे हैं। लेकिन इसके अंदर जो ढाई साल के अंदर जो महसूस किया, क्योंकि जो पीछे जो खट्टर सरकार थी हमारे यहाँ पे हरियाणा सरकार, आदरणीय खट्टर साहब जो थे मुख्यमंत्री रहते, उन्होंने हमारे जिससे पूरे हरियाणा के जितने भी चेयरमैन हैं उनकी जो पावर ख़त्म की ना, कोई काम करने की कोई पावर हमें दी नहीं। जो पहले जितनी शक्ति होती थी, जितनी फाइल एक चेयरमैन के पास होती साइन करने के लिए, या चाहे वो विकास कार्य की हो, चाहे वो किसी क्या नाम एनडीसी हो, चाहे वो आ, अपने इसका आ, अपने और भी अन्य कार्य जितने भी हैं जो शहर के अंदर होने होते हैं, है ना, नक्शा पास हो, जितने भी कार्य होते थे तो वो चेयरमैन की टेबल से होकर निकलते थे। लेकिन आज हालात ये है कि हमारे पास कोई भी फाइल, हमारे पास किसी भी तरह की डेवलपमेंट की फाइल चेक होने के लिए हमारे पास नहीं आती है। अधिकारी क्यों पोर्टल का माध्यम हो गया, अधिकारी अपनी मन मर्जी से जो कुछ करना है वो करते हैं।
क्योंकि अब उनके पास पावर, सभी पावर उनके पास चली गई है, तो वो अपनी मर और मनमानी इतनी इतनी बढ़ गई कि हमें तो ढाई साल के अंदर हमने बड़ा महसूस हुआ, शहर के लोगों के आ, जो आशाएँ थी उसके अनुरूप हम पूरा हाउस उतर नहीं पा रहे थे, हमें इससे बड़ी भारी निराशा हो रही थी। तो हम अपने जो पावर का जो ख़त्म होने से जो हमें बड़ा अपने अंदर भी ये लगने लगा कि भाई हम क्यों बने हैं, क्योंकि हमारे कोई भी अधिकारी किसी भी काम करने के लिए हम कहते तो वो उनकी सुनते नहीं थे। उनको उनका सिर्फ एक ही लक्ष्य था भाई एनडीसी करना, डेवलपमेंट वर्क पर उन पर कोई ध्यान नहीं रहा। हमने बार बार इन
थोड़े दर्शकों को बताएँ एनडीसी क्या है?
नो ड्यू सर्टिफिकेट जैसे किसी भी चीज़ कर किसी को अपने को मकान बनाना है, बेचना है और कुछ करना है, लोन लेना है, उसके लिए ज़रूरत होती है। अब वो पैसा लेके हो रही थी, सभी को पता है, या छोटे छोटे वर्क जिसको नाम भी चेंज करवाना था उसके लिए
पैसे कौन ले रहे थे? पैसे कौन लेके कर रहे थे?
अधिकारी ले रहे थे, पूरे सबको पता है अधिकारी पैसे ले रहे थे, जिसकी शिकायत हमने बार बार की उच्च अधिकारियों की, सीएम से की, लेकिन उसका कोई हमें कोई नतीजा निकल के नहीं आया था उस टाइम। और और हम बार बार जो लोग हैं हमें परेशान करने लगे कि भाई आप भाई आप जो हमारे टेंडर थे, मैंने आपको देखा होगा कि हमने धरना भी दिया कि हमारे जैसे कि हमारे जो मेन काम तीन तीन काम हमने उनको बताया कि आप हमारे ग्यारह हट्टा बाजार की बनवा दीजिए, हमारी जो नगर पालिका के अंदर तेईस सौ लाइटें रखी हुई है उनको लगवा दीजिए, और हमारे पास जो डोर टू डोर टेंडर जो कूड़े का जो व्यवस्थित तरीका है भाई घर घर जाके कूड़ा उठाना था वो टेंडर ख़त्म हो गया था, वो लगवा दिया। हमारे तीन काम मिले, हम उनको बार बार पिछले एक साल से कहते रहे कि आप हमारे तीन काम कर दीजिए, लेकिन उनको एनडीसी से फुर्सत ही नहीं लगती थी। उन्होंने किसी भी काम को सिरे नहीं चढ़ाया और हमें धरना देना पड़ा, ये आपके सबके सामने है। और हमें लोगों से जब हम उठते सुबह उठते थे तो हमारा क्या नाम सिर्फ सुबह उठते ही एक फ़ोन बजता था, भाई हमारा ये नाली साफ नहीं हुई, हमारा कूड़ा नहीं उठा, घर घर ये नहीं आया, वहाँ कूड़ा पड़ा है, वहाँ से उठवा दो, या बाज़ार निकलते तो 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 रोड याद आता था, लोग कहते थे भाई रोड नहीं बन रहे, या फिर हमारे लाइट रात को लाइटें नहीं जलती थी। तो हम बड़े परेशान थे इस चीज़ को लेकर। लोगों ने हमें मतलब कि इस चीज़ के लिए लोग तो हमें कहेंगे क्योंकि हम जनप्रतिनिधि है, लेकिन हम ऐसा से अपने आप को लग रहे थे, पूरा हाउस हमें ऐसा ऐसा लग रहा था। तो <clears throat> तो हमें <clears throat> कुल मिला के यही लगा कि कि कहीं ना कहीं हमारी सुनवाई इस सरकार में नहीं हो रही है। तो अब हमने जब निर्णय ऐसा भी हुआ कि मान के इलेक्शन थे, इलेक्शन का दौर था, तो हमें लगा कहीं ना कहीं भाई शहर के विकास के लिए, हमें लगा कि शहर के विकास के लिए हो सकता है कि आने वाली सरकार की तमाम सर्वेक्षण और या जो सट्टा मार्केट की रिपोर्ट या अन्य जो रिपोर्ट के आधार पर या सीआईडी रिपोर्ट हमने पूछी, कई ऐसी रिपोर्ट के आधार पर हमने भी मान लिया कि कहीं ना कहीं कांग्रेस सरकार बनने वाली है, तो हमें कांग्रेस को समर्थन करना चाहिए ताकि भाई शहर के काम हो सके।
लेकिन चलो इलेक्शन ये पर, लोकतंत्र है, इसके अंदर हार जीत होती रहती है। लेकिन <coughs> अब क्योंकि बीजेपी की सरकार दोबारा बन गई है और हम तीसरी बार सरकार बनने पर अधिक बधाई भी देते हैं और आदरणीय कंवर सिंह यादव जी जो हमारे नवनियुक्त विधायक, उनको भी बधाई देते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो भी नगर के विकास के लिए हमारा पूरे हाउस का समर्थन करेंगे, सहयोग करेंगे पूर्ण तरीके से। लेकिन अब मैं बताना चाहूँ क्योंकि कल हमारे पास जैसे सभी हमें एक अच्छा एक मैसेज मिला और हमें बड़ा अच्छा लगा कि आदरणीय कंवर सिंह यादव जी ने हमें फ़ोन करके सभी विधायकों, सभी पार्षदगण को, मुझे भी एक रेस्ट हाउस में मीटिंग के लिए बुलाया कि शहर के उनको एक सिर्फ एक ही चर्चा थी कि शहर का विकास कैसे हो। उन्होंने कोई और कोई मुद्दा नहीं उठाया, सिर्फ एक ही एक ही बात रखी कि शहर का विकास कैसे हो, हमें सबको मिलकर शहर का विकास करना है। तो जो हमने उनको पूरी विस्तार पूर्वक अपनी चर्चा इसमें बहुत अच्छे माहौल के अंदर हुई कि शहर के विकास के अंदर हम क्या योगदान उनका चाहिए, क्या हमारा होगा। और इसके लिए हमने कल जैसे एक नगर पालिका के अंदर एक मीटिंग सभी अधिकारियों की और नारनौल से डीएमसी हैं या एक्शन साहब हैं और यहाँ के जितने अधिकारी हैं सभी पार्षदगण और खुद कंवर सिंह यादव जी विधायक जी वहाँ मौजूद रहने वाले हैं, एसडीएम साहब मौजूद रहने वाले हैं। तो विस्तृत तौर से कल वो चर्चा होने वाली है और आगे आने वाले समय में हमें लगता है कि कि शहर में विकास कार्य होंगे। आदरणीय कंवर सिंह यादव जी इसमें अपना पूरा सहयोग देंगे। लेकिन फिर भी मैं हरियाणा सरकार से भी और आदरणीय कंवर सिंह यादव से एक निवेदन करना चाहूँगा कि अधिकारियों पर ऐसा कुछ ज़रूर करे कि अधिकारियों पे लगाम लग सके, वो काम कर सके, भ्रष्टाचार ना करे। अगर कोई ऐसा काम ना करे या कोई भ्रष्टाचार करे तो उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई तुरंत प्रभाव से हो, ये ना हो कि वो करते रहे। क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा कि हम बार बार कंप्लेंट करते रहे और उनके ऊपर कोई एक्शन हुआ ही नहीं, लास्ट तक नहीं हुआ। लेकिन अब ऐसा ना हो, क्योंकि अधिकारियों को ज़्यादा पावर देने से अब उनको लगता है कि हमें हमें कोई कुछ कहने वाला नहीं है। तो तो मेरा निवेदन है, सरकार से निवेदन है कि अधिकारियों को इतनी छूट ना दे कि वो अपनी मनमानी तरीके से काम करें।
काफ़ी चर्चा का विषय बना रहा, अधिकारियों को इतनी लंबी जो इतना बड़ा तवज्जो दिया गया, उसके पीछे कहीं न कहीं कमीशन खोरी जो अधिकारियों से ऊपर मुख्यमंत्री तक की कुछ चर्चाएँ हैं, तो इस मामले में क्या मानते हैं, छप्पन दिन के जो मुख्यमंत्री बने थे नायब सिंह सैनी, तो उनकी क्या रिस्पॉन्स रही, उसमें क्या नगर पालिकाओं को अधिकारियों पर अंकुश लगाना, इस प्रकार की आपको नगर पालिका में इस प्रकार कोई आश्वासन मिला हो?
नहीं, ऐसा है कि जब, क्योंकि उनको तो छप्पन दिन के अंदर उन्हें बहुत ज़्यादा टाइम उनको मिला नहीं, क्योंकि उनको पहले लोकसभा इलेक्शन आ गए, उसमें भाग दौड़ लगे रहे, फिर विधानसभा इलेक्शन आ गए, उनका इतना सोचने का समय नहीं मिला कि भाई क्या नाम वो क्या कर सकते हैं क्या नहीं। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले समय में वो बहुत अच्छे मुख्यमंत्री हरियाणा के लिए साबित होंगे। जिस हिसाब उनकी सोच है, उनका जो विजन है, मुझे लगता है कि वो अच्छे मुख्यमंत्री बन सकते हैं।
तो जैसे मनोहर लाल खट्टर के पीछे सरकार रही, काफ़ी दिन रहे, समस्याएँ शिकायतें यहाँ से भेजी गई, उनकी आउटपुट को लेकर क्या कहेंगे, क्या वहाँ पर कामयाबी मिली? अंदर सीएमओ के अंदर कोई इस मामले में फाइलों पर कोई चर्चा हुई?
देखो, ऐसा है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, खट्टर साहब जब मुख्यमंत्री थे या जनसंवाद का वो हुआ था, बवानिया के अंदर हुआ था, आदरणीय शर्मा जी के निवास स्थान सतनाली में पहुँचे थे।
नांगल सिरोही हुआ था, सतनाली में हुआ था,
तो आदरणीय शर्मा जी ने, जो हमारे प्रोफेसर रामलाल शर्मा जी ने भी हमें ये कहा था कि आप शहर के विकास के लिए जो भी आपके काम है वो लिख के इस जनसंवाद में दे दीजिए। तो हमने लगभग तैंतालीस काम हमने शहर के यहाँ से उनको लिख के दिए थे उस जनसंवाद में। लेकिन उस जनसंवाद में दो साल के बाद भी किसी भी एक भी काम के ऊपर, मतलब जितने भी हमने काम, एक भी का, काम नहीं हुआ। हमारे पास, मेरे पास फ़ोन जरूर आते थे उनके कि, कि भाई आगे चंडीगढ़ से कि आप जनसंवाद में कितने काम रह गए, कितने नहीं हुए, क्या रहा। लेकिन मैं उनको हरदम कहता, जब भी मेरे पास कॉल आती तो मैं कहता एक भी सिंगल काम भी नहीं हुआ। और रियल है आज तक भी एक भी नहीं हुआ उस, उस, उस काम, उस पर काम। तो अभी <clears throat> यही है कि, कि आगे अगर मेरे को लगता है कि मान लो कि पूरे मंत्रिमंडल नया होगा, मुख्यमंत्री जी नए हैं, तो आगे आने वाले समय जो पिछले समस्याएं नहीं है कि मेनली जो हमें तो ये भी लगता है कि आने वाले समय में जो चेयरमैन की जो पावर ख़त्म की गई थी वो दोबारा से ये सोच समझ के हम भी कोशिश करेंगे, सभी चेयरमैन फिर दोबारा से हरियाणा के सभी उनसे मिलने की कोशिश करेंगे और उनसे मिलेंगे भी कि भाई हमारी जो पावर को उनके अपने सारे दुख दर्द को बताएंगे कि भाई आप लोग हमें इससे ये वो लॉस हो रहा है, शहर में विकास कार्य रुक गए हैं, तो हमें ये थोड़ी पावर दे दी, दे दीजिए। और साथ ही क्या नाम है, जो भी डेवलपमेंट वर्क है वो हम तेज़ी से कर सकें, उनसे निवेदन करेंगे खुद भी।
डेवलपमेंट के जो कार्य हैं, जैसे कितने पार्षद आप कंवर सिंह यादव से विधायक से मिले हैं?
जी जी बिल्कुल। हम कल बारह पार्षद मिले थे, तो स, जी पंद्रह थे।
सभी बारह पार्षद।
तो वो प्रधान मैडम है, वो थोड़े किसी कारण से उन्होंने बताया मैं अस्वस्थ हूँ इसलिए नहीं आ पाई, और एक पार्षद बाहर जाने की वजह से नहीं आया, और एक और किसी अन्य कारण से नहीं आ पाया। बाकी लगभग सभी पार्षद मौजूद थे। लेकिन सभी का एक ही, सभी के, चाहे मैं हूँ, चाहे हमारे सभी पार्षद हो, चाहे कंवर सिंह यादव जी हो, सभी का एक ही विजन है कि शहर का विकास। हम पार्टी बाजी से ऊपर उठकर ना, आपको पता है कि जैसे मैं भी अगर मान लो जब चेयरमैन चुन के आया तो उससे मैं निर्दलीय में खड़ा होने होने वाला था, लेकिन हमने देखा कि आने वाली सरकार, जो सरकार वर्तमान सरकार है तो बीजेपी है, तो हमने बीजेपी ज्वाइन की और उस पर लड़े। लेकिन उस समय भी लोगों का बड़ा विरोध हुआ कि भाई आपने क्यों ज्वाइन कर ली बीजेपी, क्यों ज्वाइन कर ली, आपको निर्दलीय लड़ना, आप जीत जाते। लेकिन हमारा विजन तो यही था ना, हमारा विजन था शहर का विकास। अगर हम सर, सरकार के साथ नहीं जाएंगे तो हमारे शहर का विकास कैसे होगा। तो आ, हमने यही सोच के बीजेपी ज्वाइन की। आज हम दूसरी जब दूसरी तरफ ये देखा, हमने ढाई साल का कार्यकाल देखा कि भाई कुछ नहीं हो पा रहा, तो हमने सोचा भाई आने वाली सरकार कांग्रेस हो सकती है, तो हमने उनको समर्थन किया। लेकिन अब सरकार क्योंकि अप्रत्याशित जो नतीजे आए हैं, हमें लगता है कि भाई अब अब बीजेपी की सरकार है, और लेकिन हमारा काम है सिर्फ क्या नाम है, कहीं से भी काम हो, शहर के काम होने चाहिए। हमने हमें अपने निजी हित नहीं, नहीं साधने ना मेरे कोई निजी कोई काम है, हमें तो सिर्फ एक ही चीज़, जो भी शहर के विकास कार्य हम उसके साथ हैं।
देखिए दर्शकों, चेयरमैन रमेश सैनी ने स्पष्ट किया है कि हमारा एक ही ध्येय है, नगर पालिका का शहर का विकास हो, हम उसी के लिए चुने हैं। सरकार भले ही किसी की हो, जैसे पीछे जो आंकड़े जो आए, जिस प्रकार से मीडिया में जो आ रहा था, लोग बता रहे थे कांग्रेस की सरकार आ रही है, उसको लेकर के, विकास को लेकर के ये कांग्रेस पार्टी का इन्होंने समर्थन किया था। और उसी विकास को लेकर जो विधायक जी ने जो मीटिंग बुलाई है, उसी में उनका एक ही ध्येय है, नगर का विकास हो, नगर पालिका का विकास हो। उसी के लिए ये पार्टी इनके लिए कोई मायने नहीं रखती। इनका कहना है कि हमारा काम है जो यहाँ की सरकार है उससे मिलकर विकास करवाना। और इन्होंने अपनी पीड़ा भी बताई है। मनोहर लाल खट्टर भले ही अपने ईमानदारी का कहीं भी डींगरा फोड़ रहे हों, लेकिन अधिकारियों ने जो मनमानी की है, अधिकारियों ने जो कमीशन खोरी की है, उससे भी ये कहीं ना कहीं पीड़ित दिखाई दे रहे हैं। तो अधिकारियों की मनमानी कब तक चली चलेगी? जैसे छप्पन दिन के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने काफ़ी हरियाणा में प्रभाव जमाया है और उन्हीं के प्रभाव की वजह से बहुमत से बीजेपी की सरकार आई है। आगे देखते हैं किस प्रकार से नगर पालिका पंचायतों का विकास करवा पाएगी। जो अधिकारियों की कमी कमीशन खोरी है उस पर कहाँ तक जो ये सरकार है लगाम लगा पाएगी। अब तक की तो पीछे की जो बात हुई, भले ही पिछले दस साल में बीजेपी की सरकार रही हो, लेकिन जो ग्रामीण क्षेत्र की जहाँ बात हो, नगर पालिका के क्षेत्र की बात हो, वहाँ सभी को इस समस्या का सामना करना पड़ा है। तो हमने पूरी आपको विस्तार से बताई, आगे भी हम आपको अपडेट देते रहेंगे। लग रहा है कि रमेश सैनी जो चेयरमैन है नगर पालिका के विकास के लिए, इनके लिए पार्टी कोई मायने नहीं रखती। इन्होंने कहा है कि हमारा एक ही ध्येय है कि हम जो नगर का विकास करें, हम चेयरमैन बनाए गए हैं। अधिकारियों ने जो मनमानी की है, जो कमीशन खोरी को लेकर जो फाइलें पास करने की जो बात की है, केवल वहीं तक सीमित रहे और उन्होंने नगर के विकास को लेकर कोई कार्यों पर ध्यान नहीं दिया। इससे जनता बड़ी त्रस्त रही और इन्होंने अपना पूरा स्पष्ट किया है कि हम नगर पालिका का विधायक के साथ मिलकर विकास करेंगे और इन्होंने विधायक को भी धन्यवाद दिया है कि उन्होंने मीटिंग बुलाई और नगर के विकास के लिए उन्होंने जो रूपरेखा तैयार की है, मिलजुल करके हम सरकार के साथ मिलकर नगर का विकास करेंगे। आपको कैसी हमारी ये वीडियो लगी, आप अपने कमेंट्स ज़रूर भेजें और हमारी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।